नमस्कार प्यारे दोस्तों एक बार फिर बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पे और दोस्तों एक बार फिर आपके लिए लेके आगे हैं राजस्तान आपकी होस्ट डॉक्टर सीमा दिवारी एंड लेट्स स्टार्ट वितांसर ओफ ओमवर क्वेशन और ओमवर क्वेशन में हमने आपसे पूछा था कि 2010 में किस राज्य को श्रेष्ट राज्य का राश्टी परेटन पुरुसकार प्रदान किया गया आप्शन नमर्डी स्करेटियर राजस्तान वर्ष 2010 में राजस्तान को राश्टी इसतर पर उपरास्ट पती हामिदन सारी द्वारा ततकालीन राज्य परेटन मंत्री बीना कौक को श्रेष्ट परेटक राज्य का पुरुसकार प्रदान किया गया था जनसंक्या करना के अनुसार राजस्तान जनसंक्या में देश का कौन से क्रम का बड़ा राज्य है ओप्शन नमर्डी सी इस करेक्ट हीर आठ्वा इस करेक्ट आंसर and the question is the answer is telling that राजस्तान का जनसंक्या की दृष्टी से भारत में आठ्वा स्थान है देखे दोस्तों यहाँ पर राजस्तान का जनसंक्या की दृष्टी से भारत में आठ्वा स्थान ही यहाँ पर बताया जा रहा है 2011 में सरवाधिक जन संक्या वाला जिला 2011 की जन संक्या की जनगर्णा की अनुसार यहाँ पर बात की जा रही है कि देश में कौन से स्थान था? आठवे स्थान पर था चिलका जील इस्तित है और चिलका जील कहां पर इस्तित है? देखे option number 2 is correct year और इशा में उत्री तट पर चिलका जील इस्तित है चिलका एशिया में खारे पानी की सबसे बड़ी जील है शर्दियों के मौसम में यहाँ बड़ी संक्या में प्रवासी पक्षियों का आगमन होता है next global warming और जलवायुपरि वर्तन की रोक थाम पर केंद्र अंतर रास्टी सम्मेलन دिसंबर 2009 में हुआ था option number D is correct year Copanhegan में global warming और जलवायुपरि वर्तन की रोक थाम पर केंद्रित अंतर रास्टी सम्मेलन दिसंबर 2009 में हुआ था पर्यावरनी प्रिदूशन नियंत्रन और प्राक्रतिक संसाधनों के प्रबंदन में EPI रिपोर्ट 2010 के अनुसार प्रतम इस्थान दिया गया किसे दिया गया था? Option No. B is correct here, I-Land को Option No. B is correct here, I-Land को Next Question Foreign Policy Global Governance 2025 report में भारत को दुनिया का कौनसे नंबर का ताकतवर राष्ट गोशित किया गया है? Option No. Option No. C is correct here, I-Land को प्रतरूपित नहीं करती Option No. A is correct here, I-Landic, I-Sthirtha Next Question Sanchar उपग्रह से संबन्दित G.S.L.V. मिशन कप प्रारम भुआ था? Option No. A is correct here, I-Land 2001 में Now the next question is asking काचमांडू कौन से संगठाले का मुख्याले है? Option No. D is correct here, Sark में आपको पता है कि काचमांडू में किस संगठाले का मुख्याले है? तो सार्क किस आपना साथ 8 देसंबर 1985 इस भी में की गई थी, इसका मुख्याले काचमांडू में है? काचमांडू में है, तो कहां का मुख्याले है, तो सार्क का मुख्याले काचमांडू में है और इसके सदस देखिए, भारत, पाकिस्तान, बांगलादेश, निपाल, भूटान, शिलंका, माल्दी, पिवम अभगानेस्तान है? Next question is asking, Amnesty International संसा का प्रमुक कारी क्या है? Option number C is correct, एर मानुव अधिकारों की सुरक्षा करना, Amnesty संस्तान को वर्ष 1977 में शोशन के खिलाब अवियान चलाने के लिए नोबल शांती पुरुसकार प्रदान किया गया था, तो वही वर्ष 1973 में संयुक्तराष्ट संग के अधिकारों पुरुसकार से नवाजा गया था, Next question, भारत सुरक्षा परिशत के आइस थाईस अदर्षे की रूप में कितने वर्ष के लिए चुना गया है? Option number 20 correct year, दो वर्षों के लिए, Next question, संयुक्तराष्ट संग के बर्तमान महासचिव ववान की मून किस देश के है? Option number 20 correct year, दक्षिनी कोरिया, इस करेक्ट आंसर, दक्षिनी कोरिया, इस करेक्ट आंसर, Next question, 2021 के सिती के नुसार, भारत में गरीबी रेखा से नीचे की आवादी का प्रतिशत कितना था? Option number 20 correct year, 26 percentage, निम्ने में से कौन निर्गुट आंदोलन के जन्मदाता या सूत्रदारों में स संसोधन कर समाजवादी पंत निर्पेक्चवाखंडदा शब्द जोडे गए, option number 1 is correct year, 42 यानि की वयालिस्वे संसोधन द्वारा, समिधान की प्रिस्तावना में संसोधन कर समाजवादी पंत निर्पेक्चवाखंडदा शब्द जोडे गए थे, let's move to question number 66 and the question is asking that समिधान क एक इस भाग में जनकल्यानकारी राज्जी की अवधार्ना को बिस्तार से उलिखित किया गया है, option number 20 is correct year, राज्जी की नीत निर्देशक्तत, next question, राश्ट्रपती की मृत्व या त्याग पत्र की अवस्था में उपर राश्ट्रपती कारे करता है, option number C is correct year, अधिक्तम 6 मा की अवधी के लिए, अधिक्तम 6 मा की अवधी के लिए, अनुचेद 62 के तहट राश्ट्रपती पद आकस्मिक रिक्त हो जाने पर उपर राश्ट्रपती राश्ट्रपती पद का निर्वान करता है, next question, प्रधान मंत्री, option number C is correct year, राश्ट्रपती द्वारा नियुक्त किया जाता है, अनुचेद 75 के तहट, लोकसभा में बहुमत दिल के नेता को राश्ट्रपती प्रदान मंत्री पद पर नियुक्त करता है, next question is asking, दक्षणी पश्चमी मानसून सबसे पहले पहुँचता है, कहां पर पहुँचता है, option number B, इस करेक्टियर केरल तट पर, बारत की प्राइदीपी आकरती के कारण, दक्षणी पश्चमी मानसून दो साखाओं में विवाजित होता है, अरब सागर वा बंगाल की खाड़ी, अरब सागर शाका का मानसून सबसे पहले भारत के केरल राज में, जून के प्रतम सप्ता में आता है, मारत में कितने राजी समुद त्रित ट्रेखा से लगे हुए हैं, जिन में शामिल हैं, गुजरात, महरास्ट, गोवा, करनाटक, केरल, तमिलाडू, आंधर प्रदेश, उडिशा, इवं पश्यम, बंगाल नेक्स्क्वेशन, कितमें से माल्टा, कहां अवस्तेत है, ओप्शन नमबर, डी इस करेक्टियर, भूमद दिसागर इनरजी, राज में चार पेट्रोलियम संबब्य छेतर हैं, जिन में, जो है, राजस्तान के बार मेर सांचा और दोडी में, तेल की, खोज और वाणिजी, कुतपादन में, कियन, कियन एनरजी, जो है, इस कंपनी से संबध है नेक्स्ट, दोजार एक की जनगर्णा के अनुसार, निम्न राजीव में किनका जनसंक्या गनतो अधिक्तम है, ओप्शन नमबर, एस करेक्टियर, पशिमी बंगाल, दोजार एक की जनगर्णा के अनुसार, पशिम बंगाल में, जो है, जनसंक्या गनतो अधिक्तम है, ओके नमबर बीस करेक्टियर सम्मेधाने कुपचारों का अधिकार वारत में संगीन यायले की स्थापना की गई थी ओप्शन नमबर सी इस करेक्टियर 1935 के अधिनियम द्वारा नेक्स क्वेशन 1919 के अधिनियम के अंतरगत प्रांती प्रशाशन में जो महान पडिवर्तन आया वह क्या है ओप्शन नमबर बीस करेक्टियर प्रांतों में द्वैद शाशन की स्थापना नेक्स क्वेशन इस आसकेंग दाट सभीने अवग्या अंदोलन के सगटना के साथ प्राडम बुआ ओप्शन नमबर सी इस करेक्टियर दांडी यात्रा के साथ सभीने अवग्या अंदोलन प्राडम बुआ था बारत आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रदान मंतरी कौन था बारत छोड़ो आणदोलन के शुरुआत कि 9 अगस्त 1942 S.P. को हुई थी और उस समय प्रदान मंतरी चर्चिल था इंग्लैंड के प्रदान मंतरी चर्चिल थे से कौन से बिचारक के अनुसार सिक्षा व्यक्ति की भीतरी शक्तियों को भारने की प्रक्रिया है आप्शन नमर 20 करेक्टियर PESTALAG के अनुसार सबसे अधिक सही ढंक से प्रकट करता है नमर 40 करेक्टियर यह सिक्षा को मनोविग्याने का अधार प्रदान करता है नेग्स क्यूसे आस्किंग नमर 1 कितमे से कों सा कतन अधिगम की प्रक्रिया को उचित जंग से प्रस्तूत करता है देखे मनो विज्ञान से समंधित क्वेशन अब शुरू हो चुके हैं कि निम्न में से कौन सा कतन अधिगम की प्रक्रिया को उचित जंग से प्रस्तूत करता है तो option number A is correct here ब्योहार में परिवर्तन अधिगम का समध्ध प्रतिक्रिया सिध्धान्त निम्न में से किसने प्रतिपादित किया था तो पावलाव ने condition response theory यानि की समध्ध प्रतिक्रिया सिध्धान्त प्रतिपादित किया था कबीर के दोहे याद कर लेने पर भी एक बालक की रहीम के दोहे याद करने की शक्ति में सुधार नहीं होने का निम्न में से प्रमुख कारण कौन सा होता है अप्शन नमर सी इस करेक्टियर सोने स्थानांतरन के नाम से इसे जाना जाता है क्योंकि पहले से किया गया कारे दूसरे वाले कारे को प्रभाबित नहीं कर रहा है निम्न में से कौन सा विकल्प मानसिक विकास के साथ सम्मंदित नहीं है Option number A is character, दूसरों पर निर्भरता जो है ये मानसिक विकास के साथ सम्मंदित नहीं है इसके लावा मानसिक रियाओं की तीबरता, कलपना की सजीवता, सीखने की प्रक्रिया में तीबरता ये सबी जो हैं मानसिक विकास के साथ सम्मंदित है नेक्स क्वेशन इसके निम्न में से कौन सा कारण बालक के स्वस्त बावात्मक विकास में सहायक नहीं है तो Option number B is correct, ये यहाँ पे सही आंसर है लेट्स मूब टू नेक्स क्वेशन, थोड़े से क्वेशन और रहे गएं दोस्तों तो वीडियो को पूरा-पूरा और लास्ट तक जरूर देखिएगा एरिक्षन द्वारा विक्तित विकास के सिध्धान में दिये गए मनों समाजिक विकास के स्त्रों में से कुछ उनसे समंदित द्वंद के साथ नीचे दिये गया है किस विकल्प का कतन गलत है तो ऑप्शन नमबर टू इस करेक्टियर चार से पांच वर्ष तक का जो बालक होता है उसमें सत्रिष्टरता बनाम नहराश्ट यहाँ पे सही नहीं है क्योंकि देखें यहाँ पे पहला नमबर वो क्या है विश्वास बनाम अविश्वास की जो अवस्था होती है वो जन्म से 18 माह यानि देड़ वर्ष तक स्वतंतरता अत्मनिर्भरता बनाम यानि की बनाम लज्जा शीलता की जो अवस्था होती है वो देड़ से 3 वर्ष तक होती है फिर पहल शक्ति बनाम दोशेद, यानि कि 3-5 वर्ष तक की अवस्ता, परिश्रम बनाम हीनता, उद्धमिता बनाम हीन बावना, 6-12 वर्ष, आहम पहचान बनाम, यानि कि एकात्मता, 12-18 वर्ष, खनिष्छिता बनाम विलगन, जो है वो 18-35 वर्ष, सिजनात्मक्ता बनाम संपूर्णिता बनाम नेराश जो है संपूर्णिता बनाम हताशा 65 वर्ष के बाद यह सही सीक्वेंस है व्यक्तित्वम आपन की वस्तुनिस्ट विदियों में से कौन सी नहीं मानी जाती है ओप्शिन नमबर डी इस करेक्टियर अभी ग्यापक प्रिशनावली जो है वो व्य निमने में से किस रक्षा युक्ति का प्रयोग करना चाहिए ओप्शिन नमबर वन इस करेक्ट एर छती पूर्थी इस करेक्ट आंसर नेक्स्क्रेशन निमने कित में से किसने बुद्धी का बहु खंडन सिद्धान प्रतिपादित किया तो थौन डाइक ने बहु खंडन सि गोडों को अंकित करता है तो देखे ऑप्शन नंबर डी इस करेक्टियर निरंतर्ता, लोचनीता, मौलिकता एवं विस्तार यहाँ पे सही सीक्वेंस है नेक्स क्वेशन प्रेरकों का वर्गी करण अनेक विद्वानों ने किया मैसलों के द्वारा किया वर्गी करण सही डंक से निम्न मेंसे किस विकल्प में दिया गया है ओप्शन नंबर बी इस करेक्टियर जन्मजात एवं अर्जित इस करेक्ट आंसर ओके जन्मजात एवं अर्जित नेक्स वेशन सिक्छा की प्रक्रिया में प्रेरिणा का महात तो इस बात को धियान में रखें तो अध्यापक को निम्न में से कौन सा कारे नहीं करना चाहिए ओप्शन नंबर C is correct here इनामों का प्रलोबन देकर बालकों में प्रतिद्वन्दिता पैदा करना सिक्षा की प्रक्रिया में प्रेड़ना कमातो है तो इस बात को ध्यान में रखते हुए अध्यापक को जो है बालकों को अपने कारे में सफल होने के इनामों का प्रलोबन देकर बालकों में प्रतिद्वन्दिता पैदा करना ऐसा नहीं करना चाहिए नेक्स्ट निम्न में से उपलाब्दी अभी प्रेड़ना पर किन लोगों ने काम किया प्रतिवास आली बालकों की पहचान निस्पादन परिक्षरों द्वारा कटिन मानी जाती है इसका उपरियुक्त कारण के इस विकल्प में दिया गया है तो प्रतिवास आली बालकों को नहीं पहचान सकते Let's move to next question, इमने में से कौन सा विकल्प उपलब्धी में विक्तिकत विन्निता का प्रतीक नहीं है, option number B is correct here link में विन्निता, now only few questions are left तो वीडियो को पूरा पूरा देखेगा दोस्तो, and the question is asking that रुची के संप्रत्य के तीन मुख के पक्षन इमने में से किस विकल्प में दिये है option number C is correct here, ज्यानात्मक, रियात्मक एवं भावनात्मक, रुजान एवं मनुब्रती के संबंध में इमने में से कौन सा कतन सही नहीं है, option number A is correct here, मनुब्रती वश्चान उक्रम से प्रभावित नहीं होती, last question of the series, आत्म संप्रत्य के संबंध में इमने में से कौन सा कतन सही न नहीं है, option number A is correct ही है, तो दोस्तों, अभी हमने पूरे किये है, top 50 most important question from old question paper.